हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये ब्यूटीफुल सा नेक की डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसको मैंने kurti पे बनाया है, ये मैंने plain kurti पे बनाया है। इसको Cutwork neckdesign बोलते हैं और इसको मैंने इस साइड से मैंने इसमें गोटा भी लगाया हुआ है। गोटा वाली जो लेस आती है हमारी उसको लगाया है। तो इस तरह से आप plain kurti पे बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, पहले आपको ये कैनवास लेना है। तो ये देखिए, मैंने कैनवास को टू फोल्ड में फोल्ड किया। इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच ले रखी है और इसकी जो इसकी जो मैंने चौड़ाई रख के रखी है वो मैंने साढ़े पाँच ली है। ये टू फोल्ड में है तो आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए, इसमें मैं कट वर्क बनाऊंगी। तो पहले ये हमें जो कट वर्क की जो डिज़ाइन है उसके लिए मैं ये अलग से हमें कैनवास कट कर लेना है। तो ये देखिए, इसकी जो हमें लंबाई लेनी है वो हमें टू फोल्ड में इसकी सवा इंच लेनी है और इसकी जो चौड़ाई लेनी है वो हमें एक इंच के आसपास रखनी है। तो ये देखिए, इस तरह से दो निशान लगाने के बाद यहाँ हल्का सा कर्व शेप दे देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से आपको ये कर्व शेप दे देना है। तो ये हमारा है जो कट वर्क जो हमने बनाएंगे एक साइड जैसे, इसको पहले आपको कट कर लेना है कैनवास पे, क्योंकि जो ये हमारा जो कट वर्क डिज़ाइन है उसके लिए पहले हम अलग से इस तरह की जो कट वर्क डिज़ाइन के लिए ये कैनवास मैंने कट कर लिया है, जिससे हमें एक तरह से एक जो हमें एक साइज़ का ही हमें कट वर्क मिलेगा। तो ये देखिए, इस तरह से ये मिल गया। अगर आपको जितना लंबा बड़ा चाहिए तो आप उसके हिसाब उसके हिसाब से आप उसको बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो हमारा कैनवास है इसको मैंने टू फोल्ड में रखा हुआ है। तो ये जो हमारी डिज़ाइन है, ये जो कट वर्क हम जो बनाएंगे तो हम खुले भाग में बनाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है टू फोल्ड में इस तरह से आपको फोल्ड करके रखना है कैनवास को। और ये देखिए, जिस तरह से मैं रख रही हूँ ये खुले भाग से, हमें यहाँ हमें यहाँ से करीब सवा इंच के आसपास लेना है। सवा इंच के आसपास से हमें यहाँ से पूरे में लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इधर साइड भी लंबाई में भी और चौड़ाई में भी हमें एक सवा इंच के आसपास नीचे से पूरा बराबर रखते हुए सवा इंच के आसपास मैंने ये लाइन ड्रॉ कर ली है। देखिए, खुले भाग में मैंने ये लाइन ड्रॉ की है। ये जो लाइन है वो मैंने इसलिए सवा इंच के आसपास ड्रॉ की है क्योंकि जो हमने कैनवास पे जो हमने कट वर्क कट किया था, ये देखिए इस तरह से डिज़ाइन कर करी थी, तो वो इसलिए मैंने इसको लाइन से करा था क्योंकि जो हमारी जो डिज़ाइन करेंगे तो इसको एक जैसी लाइन आनी चाहिए, आगे पीछे ना जाए। तो इसलिए हमने जो लाइन करी है वहीं से हमें ये कट वर्क जो हमने कट किया था कैनवास का उसको रखते हुए पूरे में हम लाइन को जो हमने जो डिज़ाइन बनाई उसको ड्रॉ कर लेंगे, तो उससे हमें जो आसानी रहेगी और आपका एकदम प्रॉपर शेप में ही बनेगा, आगे पीछे नहीं जाएगा। अब इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कैनवास हमने हटा दिया है। अभी देखिए, इस तरह से कट करने के बाद कुछ इस तरह से खोलने के बाद कुछ ये इस तरह से दिखेगा। तो ये देखिए, कुछ इस तरह से दिखेगा ये जो हमारा कट वर्क है। तो आपको ध्यान रखना है, अभी हमें इसको फोल्ड करना रहेगा। इसको टू फोल्ड में आपको फोल्ड करना है कैनवास को। तो ये देखिए, यहाँ से हमें, ये देखिए यहाँ से हमें करीब थोड़ा सा ये जो हमने जो एक इंच के आसपास निशान लगाया है, ये देखिए ये हमने एक इंच के आसपास पूरे में निशान लगा के जो हमारा एक्स्ट्रा था उसको हमने कट कर लेना। अब ये मैंने अस्तर लिया है, अस्तर की लंबाई, अस्तर को टू फोल्ड में फोल्ड करने के बाद अस्तर की लंबाई मैंने चौदह इंच ली है इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े पाँच ली है। ये देखिए जो हमने कैनवास कट किया था उसको इस तरह से आपको जमा लेना और चारों तरफ़ इसमें सिलाई कर लेना कि जो हमारा अस्तर है, अस्तर पे जो हमारा कैनवास जो हमारी डिज़ाइन है वो अटैच हो जाए। तो ये चारों तरफ़ डिज़ाइन लगाने के बाद आपको ये जो हमने डिज़ाइन जैसी Cutwork दिख रहा है उसमें हमने पूरे में चारों तरफ़ इसको अटैच कर लिया है अस्तर पे। तो इस तरह से आपको पहले अस्तर पे अटैच कर लेना। तो ये देखिए आपको ध्यान रखना है, मैंने ये अस्तर पे अटैच किया हुआ है। ये देखिए इस तरह से आपको बराबर कर लेना है और इसको मैंने चारों तरफ़ से भी कच्चा कर लिया जैसे हमने डिज़ाइन पे ये देखिए आपको सिलाई दिख रही होगी। तो इस पर हमने जो डिज़ाइन बनाई थी उसके ऊपर हमने पूरे पे इसको सिलाई कर ली। अभी हमें मेन फैब्रिक लेना है तो इसकी जो लंबाई है वो भी हमें चौदह इंच रखनी है, इसकी चौड़ाई हमें ग्यारह इंच रखनी है। तो ये देखिए इस तरह से आपको उल्टा सीधा अपने फैब्रिक को देख लेना है। आपको ध्यान रखना है जो भी आपका सीधा फैब्रिक है उसके ऊपर ही आपको ये डिज़ाइन रखनी है, जिससे ये पलटने के बाद हमें ऊपर से हमें ये ऊपर साइड लगानी है तो ये हमारा ऊपर आ जाना चाहिए। तो आपको ध्यान रखना है उल्टे साइड से रखते हुए तो आपको ये फ्रंट साइड में चाहिए रहेगा आपको ये डिज़ाइन। तो ये देखिए मैंने ये सीधे भाग पे रखा हो, हमारे इसमें सीधा उल्टा पता नहीं चल रहा है तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। अब मैंने इसको पहले सेंटर से अटैच कर लिया था क्योंकि हमें सेंटर से अटैच करने का ये हमें ये जो डिज़ाइन है उस पर पूरे पे सिलाई लगानी है, जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं सिलाई लगा रही हूँ इस तरह से हमें सिलाई लगानी थी। तो ये देखिए जो मैंने सिलाई लगा ली है और जो हमने सेंटर वाली सिलाई थी वो खोल ली और एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी कट कर लिया है। तो इसको हम इस तरह से पलट लेंगे। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी आपको फैब्रिक को रखना है तो आपको मेन फैब्रिक पे ऐसे रखना है कि उल्टे साइड से रखना है, जिसे पलटने के बाद हमारा सेंटर पे इस तरह की डिज़ाइन आ जाएगी। तो ये देखिए हमारा जो अस्तर था वो नीचे साइड हो गया, जो मेन फैब्रिक है वो ऊपर आ गया है। और ये जो हमने गोटा लेस ली है इसको इसी डिज़ाइन पे जैसे हमने ये जो डिज़ाइन बनाई है उस पर ही हम इसको चारों तरफ से लगा लेंगे। तो ये देखिए इससे जो गोटा से जो हमारे जो डिज़ाइन है उसका थोड़ा सा लुक बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि मेरा प्लेन कुर्ता है तो इसलिए मैंने इसमें हल्की सी गोटा पट्टी वाली लेस लगाई है, जिससे ये जो हमारे कुर्ते का जो लुक है बहुत अच्छा दिखे थोड़ा सा। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये जो हमारा डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। अब इसमें हम नेक की cutting करेंगे तो इसको पहले हमें सेंटर से बराबर कर लेना है। सेंटर अब ये देखिए मैंने ये kurti ली हुई है हमारी, जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको मैंने लिया हुआ है। उसको हमें पहले इसको अच्छे से बराबर कर लेंगे, बराबर पूरा ऊपर से लेके हम कमर तक इसको बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद हमें जो हमारा इसका जो ऊपर से बराबर करेंगे शोल्डर साइड से, तो ये जो बंद भाग है यहाँ से हमें सेंटर से कट ले लेना है। हमें सेंटर से ही उसको जो हमने डिज़ाइन बनाई है उसको सेंटर से ही अटैच करना है। तो ये देखिए जो हमने इसको इस तरह से पहले बराबर कर लेना है, इसके बाद हमें ऊपर साइड से यहाँ पे हल्के से कट लगा लेना है और इसको सेंटर से हमें इसको अटैच करना है। तो ये देखिए इस तरह से ये ऊपर साइड हमें कट कर लेना है। ये देखिए सेंटर पे मैंने आपको चौक का निशान दिख रहा होगा। तो पहले आपको आपके जो kurti का जो मेन फैब्रिक है, जो आपका kurti है, उसको आपको फ्रंट वाले हिस्से में आपको इस तरह से सेंटर पे बड़ी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने बड़ी सिलाई लगा ली सेंटर पे। ये देखिए मैंने चौक से निशान पहले ही लगा लिया था। तो ये देखिए अब इसके बाद ये जो हमारे चारों तरफ ये जो हमारी जिस तरह से डिज़ाइन बनी हुई उस तरह से हमें इसमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए जिस तरह से मैंने ये जो डिज़ाइन बनाई है उसी तरीके से आप इसको पूरे में लगा लें।
और इस टाइप की डिज़ाइन आप किसी भी नेक पे बना सकते हैं, इसको स्लीव पे भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये बना लिया है। तो ये देखिए अब हम इसमें क्या करेंगे, तो इस तरह से हमारा लगने के बाद अब हम ऊपर नेक पे कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए ये नॉर्मल छः इंच का गला है, नॉर्मल जो हम डीप गोल बनाते हैं यू शेप में, सिर्फ उसी में मैंने इसको नॉर्मल कट किया हुआ है। बाकी आप आगे का गला बोट नेक रखना चाहे तो आप बोट नेक भी रख सकते हैं, बी बी में बनाना चाहे तो बी में बी में भी बना सकते हैं, वी नेक में भी। बट मैंने सिंपली गोल रखा हुआ है, कैनवास से मैंने इसको कट करके इसको चारों तरफ अटैच कर लिया है। अब इसको हम इसी में पलट लेंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, आप नेक अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इसको हम पलट लेंगे हल्के से कट लगा के। अभी देखिए इस तरह से पलटने के बाद हम ऊपर गले पे भी गोटा पट्टी जो लेस है हमारी वो भी उसको लगा लूँगी, जिससे थोड़ा सा लुक गले का जो बहुत अच्छा दिखे थोड़ा सा। तो ये देखिए इस तरह से लेस लगाने के बाद जो इसका नेक का जो लुक है वो थोड़ा सा अच्छा आएगा। तो इस तरह से नेक लगाने का जो हमारा गला है वो रेडी हो गया। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।